नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। पाकिस्तानी विदेश मंत्री जिस व्यक्ति का नाम है बिलावल भुट्टो, वो आ चुका है भारत के अंदर। असल में भारत के अंदर आना इनका महत्वपूर्ण क्यों है? क्योंकि ये व्यक्ति जो है, ये जो प्राणी है, ये भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब के खिलाफ एक आपत्तिजनक टिप्पणी कर चुका है। भारत के लगभग हर राज्य के अंदर इसका विरोध हो चुका है और पाकिस्तान के द्वारा लगातार कहा जाता था कि जब तक धारा 370 बहाल नहीं हो जाती है तब तक भारत और पाकिस्तान के रिश्ते ठीक नहीं हो सकते हैं। इसीलिए इस व्यक्ति का भारत के अंदर आना एक महत्वपूर्ण फिलहाल बात बन चुकी है। अब क्या होगा इसके आने के बाद, हालांकि अभी तक कोई ज़्यादा खास सुर्खी बनकर नहीं निकली है, लेकिन फिर भी आना जो है क्यों हुआ है इसको यदि हम जानें तो सिर्फ ये अकेला व्यक्ति नहीं आया है, बल्कि SCO नाम का जो एक संगठन है जिसको हम Sanghai Cooperation Organization के नाम से जानते हैं, वर्तमान में जिसके आठ सदस्य देश हैं, चार सदस्य देश हैं सेंट्रल एशियन कंट्रीज़, उसके बाद चाइना, इंडिया, पाकिस्तान और रसिया, ये आठ मेंबर कंट्रीज़ हैं। इसके साथ भारत के अंदर जो अध्यक्षता में मीटिंग होनी है उसके अंदर जो ईरान नाम का देश है वो बनने वाला है SCO का नौवां सदस्य। ये जानकारी थी SCO के बारे में। और इसी की जो मीटिंग हुई है विदेश मंत्रियों की मीटिंग का आयोजन हुआ है गोवा राज्य के अंदर। तो गोवा एक खूबसूरत राज्य, उसकी खूबसूरती देखकर ही बौखला गए हैं पाकिस्तानी, और उस राज्य के अंदर हो रहा है इसका आयोजन। और उसी की मीटिंग के लिए आठ देशों के विदेश मंत्री भारत के अंदर आए हैं, जिसमें रसिया प्लस चाइना के विदेश मंत्री भी आए हैं। India meets with China Russia on sidelines of SCO summit. Bharat के जो विदेश मंत्री हैं डॉक्टर एस जयशंकर साहब, उनकी मुलाकात होती है रूस के विदेश मंत्री सेर्गेई लावरोव के साथ। तस्वीरें निकल कर आती हैं। ये जो प्राणी है ये भी पहुंच चुका है इंडिया में। सबसे आखिर में इस प्राणी की एंट्री हुई थी। यहाँ देखते हैं आप तस्वीरों के अंदर रूस के जो विदेश मंत्री हैं सर्गेई लावरोव वो आते हैं, और यहाँ चाइना के विदेश मंत्री भी आते हुए दिखाई देते हैं। The Ministry of Foreign Affairs of the Russian Federation, इनके द्वारा जानकारी दी गई, प्रेस रिलीज जानकारी दी गई कि हम जो है मुलाकात कर चुके हैं एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर के साथ। डॉक्टर हमारे सुब्रमण्यम जयशंकर साहब जो हैं उनसे मुलाकात हुई है। सर्गेई लावरोव जो हैं इन्होंने बात की और बायलैटरल रिलेशंस जो हैं दोनों देशों के बीच में वो बढ़ेंगे, इससे ये सारी जानकारी दी गई। और तस्वीर निकल कर आती है कुछ इस प्रकार की। ट्वीट के माध्यम से एक शब्द आप देखते हैं महत्वपूर्ण, जहां देखते हैं आप ड्रूजबा दोस्ती, हैशटैग ड्रूजबा दोस्ती। अब ये ड्रूजबा दोस्ती क्या है, तो ये टर्म तब आया था निकलकर जब भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब की मुलाकात रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के साथ होती है दिसंबर 11 2014 को। तो भारत और रूस के बीच में जो द्विपक्षीय संबंध हैं उनको मजबूत करने के लिए एक विजन लाया गया था और उस विजन का नाम दिया गया था ड्रूजबा दोस्ती। उम्मीद है ड्रूजबा दोस्ती क्या है वो आपको समझ में आया हो। उसके बाद डॉक्टर एस जयशंकर साहब भारत के विदेश मंत्री ट्वीट करके जानकारी देते हैं कि चाइना के जो विदेश मंत्री हैं उनके साथ इनकी मुलाकात होती है, चीन के विदेश मंत्री के साथ मुलाकात होती है। जो हमारे द्विपक्षीय मुद्दे हैं, चाहे वो एल ए सी का मुद्दा हो, 2020 में गलवान वैली के वो झड़प के बाद जो हमारे संबंध तनावपूर्ण हैं उनको लेकर मुद्दा हो, इनके ऊपर तमाम बातचीतें हुई हैं। डॉक्टर एस जयशंकर के साहब जो तीसरा ट्वीट आता है वो आता है उज्बेकिस्तान के जो विदेश मंत्री हैं जिनका नाम है बख्तियार साइदोव, इनके साथ मुलाकात होती है। तो ये तीन जो मामले हैं, तीन जो विदेश मंत्री हैं, इनके साथ मुलाकात की तस्वीरें साझा की जाती हैं डॉक्टर एस जयशंकर साहब के साथ। मन में प्रश्न आएगा कि पाकिस्तान वाला कहाँ खो गया, तो पाकिस्तान वाले विदेश मंत्री के साथ फिलहाल अब तक की कोई तस्वीर वगैरह जारी नहीं हुई है डॉक्टर एस जयशंकर के साहब। ये कुछ इस प्रकार की बेइज्जती टाइप का फील होना है कि आप यदि किसी व्यक्ति के घर जाते हैं, किसी व्यक्ति के आप घर जाते हैं और वो व्यक्ति आपसे बात ही ना करे, तो एक जो बहुत ही है कि वो व्यक्ति जो जिसके घर पर तमाम गेस्ट आए हैं, सब गेस्ट को वो खाना खिला रहा है, सब गेस्ट से बात कर रहा है, सबके साथ तस्वीरें खिंचा रहा है, लेकिन आपके साथ वो व्यक्ति बात ना करे जिसके घर आप गए हैं, तो घनघोर बेइज्जती किस प्रकार से होती है। तो पाकिस्तान की कुछ इसी प्रकार से घनघोर टाइप की बेइज्जती हो चुकी है। अब जानते हैं क्या है पाकिस्तान का मामला और किस प्रकार से पाकिस्तान के लोग जो हैं इसको उकसाने का प्रयास कर रहे हैं और पाकिस्तान के ही लोग इससे कह रहे हैं कि भैया तुम जा तो रहे हो, अब भारत में जाकर कुछ उल्टी सीधी बयानबाजी ना कर देना। पाकिस्तान के विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो जरदारी SCO की बैठक में शामिल होने के लिए गोवा पहुंचे। वे Sanghai Cooperation Organization के विदेश मंत्रियों की मीटिंग में शामिल हुए। भारत पहुंचने के बाद उन्होंने कहा था कि मैं गोवा आकर काफ़ी खुश हूं, मुझे उम्मीद है कि SCO की बैठक कामयाब होगी। इससे पहले एक वीडियो जारी कर दिया गया था। असल में जब से ये पाकिस्तान से चला है व्यक्ति, तब से लगातार सोशल मीडिया के ऊपर वीडियो लगातार डाले जा रहा है। इस बैठक में भाग लेने का मेरा फैसला बताता है कि पाकिस्तान का, पाकिस्तान के लिए SCO कितना अहम है। मैं सदस्य देशों के विदेश मंत्रियों के साथ चर्चा के लिए उत्सुक हूँ। बिलावल 12 साल बाद भारत आने वाले पाकिस्तान के पहले विदेश मंत्री हैं। इसके पहले 2011 में पाकिस्तान की पूर्व विदेश मंत्री थी, फिलहाल में ये विदेश राज्य मंत्री हैं जिनका नाम है हिना रब्बानी खार। ये भारत आई थी 12 साल पहले 2011 में। उसके बाद से लेकर अब तक कोई भी विदेश मंत्री भारत के अंदर नहीं आया है। शहबाज शरीफ पाकिस्तान के प्रधानमंत्री के द्वारा ट्वीट किया जाता है कि SCO काउंसिल का जो है हमारा ये पाकिस्तान का कमिटमेंट दिखाता है SCO चार्टर के लिए कि हम जो है बहुत ज़्यादा सम्मान करते हैं SCO चार्टर का, इस वजह से विदेश मंत्री भारत में आए हैं। असल में जो रीज़न है उसको हम कई बार अपने सेशंस के अंदर ला चुके हैं, लेकिन असल में जो रीज़न दिखाई देता है वो है इनके मालिक वाला। मालिक कौन है इनका? इनका मालिक है चाइना।
SCO की बैठक में शामिल होने के लिए पाकिस्तान लगातार आनाकानी कर रहा था। कई बार इनके प्लान चेंज हुए। मामला यहाँ तक भी आया था कि भारत के अंदर जो SCO की मीटिंग होने वाली है उसके अंदर पाकिस्तान नहीं आएगा, लेकिन बाद में पाकिस्तान चीन के द्वारा इनको फटकार लगाई गई, डांटा डपट का डांटा गया। फिर उसके बाद ये दौड़ते दौड़ते भारत में चले आए। ये जो जब चला था अपने घर से तब से लेकर अब तक वीडियो जारी कर रहा है कि मैं भारत जा रहा हूँ। इसके बाद पाकिस्तान के जो लोग हैं वही इसको सलाह देने लगे कि भाई जाना और कोई भी उल्टा सीधा काम वहाँ पर जाकर मत कर देना। Best of luck dear chairman साहब, कि भैया बेस्ट ऑफ लक भारत के अंदर जा रहे हो, बहुत बड़ी ये बात है तुम्हारे लिए। Pakistan needs better relations with India, कि पाकिस्तान को भारत के साथ बहुत अच्छे संबंध चाहिए, ऐसा लोगों के द्वारा कहा जा रहा है। Good luck your inordinate power to say the on the message must be utilise to the full, कि भैया पूरी तरह से अच्छी से बात करना। Wish you all the very best honourable chairman साहब, best of luck foreign minister साहब mister बिलावल भुट्टो Zardari, wish you good luck, stay blessed and safe, congratulations another step toward the peace and harmony. लोग जो हैं पाकिस्तान के वो लगातार पीस और हार्मनी की बात करते हैं, उन्हें धारा 370 से कोई मतलब नहीं है। वो चाहते हैं कि भारत के साथ पाकिस्तान के संबंध अच्छे हों, लेकिन यहाँ के जो नेता हैं वो बिल्कुल अपनी राजनीति की रोटियां सेकने के चलते बस लड़ाई दंगों को ही अहम मुद्दा मानते हैं और आतंकवाद के जन्मदाता तो ये पहले से ही हैं ही। बिलावल भुट्टो जरदारी के द्वारा मुलाकात की जाती है रसिया के राष्ट्रपति के साथ, रसिया के विदेश मंत्री के साथ। रसिया के विदेश मंत्री के साथ जब इनकी मुलाकात होती है तो तस्वीरें कुछ इस प्रकार से साझा की जाती हैं। असल में ये गले लगे थे या गले पड़े थे, अभी तक कोई जानकारी नहीं पता चली है। पाकिस्तान के जो रिपोर्टर हैं वो भी साथ में आए हैं। रिपोर्टर यानी कि जो पत्रकार हैं, पूरी दुनिया के जो पत्रकार हैं वो भारत में फ़िलहाल आए हुए हैं। SCO के अंदर क्या होना है सभी लोग उसको कवर करते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन जो पाकिस्तान के जो पत्रकार हैं वो जो है अपनी ही सेल्फी बीच पर जाकर, गोवा के अंदर अच्छे अच्छे बीच हैं, बीच के ऊपर जाकर मनोरंजन कर रहे हैं, सेल्फी वगैरह ले रहे हैं पाकिस्तान के पत्रकार और उन्हीं को पोस्ट कर रहे हैं। बाकी दुनिया के जितने भी पत्रकार हैं वो लगे हुए हैं SCO के अंदर क्या हो रहा है इसकी जानकारी जुटाने में। कामरान यूसुफ, ये भी पाकिस्तान का ही एक पत्रकार व्यक्ति है, इसके द्वारा कहा गया है how Pakistani and Indian foreign minister shook hand, की भारत और पाकिस्तान के जो फॉरेन मिनिस्टर्स हैं, विदेश मंत्री हैं, एक दूसरे से किस प्रकार से इनके द्वारा हाथ मिलाए गए हैं। हालांकि अभी तक कोई भी तस्वीर वगैरह जारी नहीं हुई है और कुछ पता नहीं है कि मुलाकात हुई भी है या नहीं। असल में जो मीटिंग थी उसके बाद जो है भोजन भी आयोजन कराना था, क्योंकि भारत जो है वो होस्ट कंट्री है। होस्ट कंट्री जब भोजन आयोजित कराया तब मुलाकात वगैरह हुई होगी, लेकिन उसकी कोई भी तस्वीर फिलहाल तक साझा नहीं हुई है। अब इनके जो तमाम विदेश मंत्री पहले रह चुके हैं पाकिस्तान के अंदर, असल में जिसका जब मन करता है वो कुछ ना कुछ मुंह उठा के अपना बोल देता है। तो ये जो व्यक्ति है इसको आप देखते हैं, ये है शाह महमूद कुरैशी।
जो कि इमरान खान की जब सरकार हुआ करती थी तब रहा था ये विदेश मंत्री। तो विदेश मंत्री था ये पहले, तो ये जो है अपनी बात रखने से कैसे चूक जाता, ये जो है सलाहबीर बन रहा है। इसने भी सलाह दे डाली। क्या सलाह दी है? Qureshi says Bilawal's India visit a real opportunity to raise bilateral issues, कि भैया कश्मीर का जो मुद्दा है उसको जाकर उठा दे तू, गोवा के अंदर मौका मिल रहा है, इससे अच्छा मौका कभी नहीं मिलेगा, जल्दी से जाओ और कश्मीर का मुद्दा भारत के अंदर उठा दो। पाकिस्तान की प्रमुख विपक्षी पार्टी पाकिस्तान तहरीक ए इंसाफ के वरिष्ठ नेता और पूर्व विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी ने बिलावल भुट्टो की भारत यात्रा और भारत पाकिस्तान संबंधों को लेकर अपनी राय रखी है। उन्होंने भारत पाकिस्तान व्यापार का समर्थन किया, लेकिन उसे दोनों देशों के विवादित मुद्दों से जोड़ दिया कि भैया जाओ और विवाद को फैला दो। ये उकसाने का प्रयास एक प्रकार से किया गया है बिलावल भुट्टो को। क्यों? क्योंकि ये जो है ये है विपक्षी पार्टी का नेता और ये कभी नहीं चाहेगा कि बिलावल भुट्टो भारत के साथ यदि संबंध अच्छे कर लें तो बिलावल भुट्टो की कहीं ना कहीं वाहवाही हो जाएगी और वर्तमान जो शहबाज शरीफ की जो सरकार है वो शांति स्थापित करने में कामयाब हो जाएगी। तो ये जो विपक्षी पार्टी का नेता है शाह महमूद कुरैशी, ये कभी नहीं चाहता कि भारत और पाकिस्तान के संबंध इनके काल में अच्छे हो जाएं। और ये वही व्यक्ति है जब 2021 के अंदर भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जाने वाले थे पाकिस्तान के अंदर, तो पाकिस्तान के दौरे को ये इसने रुकवा दिया था, इमरान खान के कान भर दिए थे और उनके दौरे को रुकवा दिया था। तो ये वही व्यक्ति है जो कि फिलहाल सलाह देता हुआ दिखाई दे रहा है बिलावल भुट्टो को। बिलावल की गोवा यात्रा पर क्या बोले कुरैशी? टिप्पणी करते हुए इन्होंने कहा, पीटीआई नेता कुरैशी ने स्पष्ट किया है कि उनकी पार्टी उनकी यात्रा का विरोध नहीं कर रही है और समझती है कि यह एक वह बहुपक्षीय दायित्व है। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि एक पूर्व विदेश मंत्री के रूप में मैंने इस तरह के सम्मेलनों में हिस्सा लिया है। मेरा ऐसा मानना है कि यह एक महत्वपूर्ण यात्रा है और हर हाल में इसे आगे बढ़ना चाहिए। साथ ही उन्होंने कहा कि अगर पाकिस्तान भारत संबंधों की जांच के लिए एक बैठक होती है तो यह उपयोगी हो सकता है। बिलावल को विवादित मुद्दे उठाने को उकसाया गया है। शाह महमूद कुरैशी ने कहा है, पारस्परिक रूप से एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप का प्रत्यारोप का आरोप लगाना या ताकत के दम पर समाधान ढूंढना पारस्परिक रूप से आत्मघाती है। मेरे विचार से हमारे पास हमारे मुद्दों का कोई सैन्य समाधान नहीं है, लेकिन उन्हें राजनीतिक रूप से हल करना होगा, उन्हें बातचीत के जरिए सुलझाना होगा। कुरैशी ने कहा, बिलावल भुट्टो जरदारी के पास दोनों देशों के बीच प्रासंगिक मुद्दों को उठाने का वास्तविक अवसर फिलहाल मिला हुआ है। उन्होंने आशा जताई कि बिलावल मानवाधिकारों के मुद्दे को उठाने से कतराएंगे नहीं। मानवाधिकार मतलब जो कश्मीर के अंदर भारत का जो कश्मीर है उसके मुद्दे को पूरी दुनिया के सामने उठाना, इससे कतराएंगे नहीं। उन्होंने भारत में अल्पसंख्यकों के मुद्दे को उठाने की सलाह दी है। असल में इस व्यक्ति को जानकारी होनी चाहिए कि भारत के अंदर जो अल्पसंख्यक कम्युनिटीज़ हैं, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो ईसाई हो, चाहे वो बौद्ध हो, कोई भी धर्म हो, भारत के अंदर सबको बराबर अवसर, सबको बराबर अधिकार दिए जाते हैं और माइनॉरिटी की जब ये बात करते हैं तो इन्हें अपने गिरेबान में एक बार झांकना चाहिए कि इनके अंदर, इनके देश के अंदर जो माइनॉरिटीज़ हैं वो किस प्रकार से कुचली जा रही हैं, उनके अधिकारों का किस प्रकार से उल्लंघन किया जाता है। अपने गिरेबान में बिना झांके दूसरे लोगों पर टिप्पणी करने में पाकिस्तान के नेता कभी भी बाज नहीं आएंगे। पानी के मुद्दे को उठाएं, जो नदी का विवाद चल रहा है, ये सारे मुद्दे उठाने के लिए उकसाया गया है। SCO की बैठक से जुड़े हुए अन्य अपडेट की अगर हम बात करें तो भारत ने क्या-क्या इसके अंदर किया है फिलहाल, क्योंकि अध्यक्ष भारत है और भारत चाहता है कि कुछ इसके अंदर चेंज हो। भारत ने अंग्रेजी को SCO की आधिकारिक भाषा बनाए जाने पर जोर दिया है। मन में प्रश्न आएगा कि हिंदी को जोर क्यों नहीं दिया, अभी तक की कौन-कौन सी इसकी भाषाएं हैं। तो फिलहाल की अगर बात करते हैं तो रूसी और चीन की जो मंदारिन लैंग्वेज है वो SCO की आधिकारिक भाषाएं हैं। भारत ने कहा है कि आधिकारिक भाषा इसकी बना दी जाए इंग्लिश, जिससे कि सभी जो मेंबर कंट्रीज हैं वो सारे डॉक्यूमेंट्स को आसानी से समझ सकें, क्योंकि फिलहाल जो डॉक्यूमेंट्स बनते हैं वो रूस और चीन की भाषा में ही डॉक्यूमेंट्स इसके बनते हैं। और भारत ने अंग्रेजी का कहा है। मन में प्रश्न आएगा कि हिंदी को शामिल करने के लिए क्यों नहीं कहा है, क्योंकि जो अन्य आठ मेंबर्स हैं सबकी अपनी अपनी रीजनल लैंग्वेजेस हैं, इसीलिए सब लोग डिमांड कर देंगे कि हमारी हमारी लैंग्वेज को भी आधिकारिक बना दिया जाए। इससे अच्छा है कि एक यूनिवर्सली एक्सेप्टेड लैंग्वेज जिसको कि पूरी दुनिया के द्वारा एक्सेप्ट किया जाता है वो है इंग्लिश, इसको शामिल कर दिया जाए। SCO देशों के बीच राष्ट्रीय करेंसी में व्यापार करने का प्रस्ताव दिया गया है कि जो आठ देश हैं अपनी अपनी राष्ट्रीय करेंसी में एक दूसरे के साथ व्यापार करें। हालांकि इस पर अभी कोई फैसला नहीं लिया गया है। प्रस्ताव पास होने के बाद SCO के देश आपस में एक दूसरे की करेंसी में व्यापार कर पाएंगे, उन्हें अमेरिकी डॉलर की जरूरत नहीं होगी। विदेश मंत्रालय के सेक्रेटरी हैं ई आर दम्मू रवि, इन्होंने कहा है कि बैठक में शामिल होने वाले विदेश मंत्री ईरान और बेलारूस को SCO का स्थायी सदस्य बनाने पर चर्चा करेंगे। इस पर फैसला जुलाई में लिया जा सकता है। फिलहाल अफगानिस्तान, ईरान, बेलारूस और मंगोलिया इसके ऑब्जर्वर कंट्रीज हैं। ईरान जो है वो शामिल होने वाला है एज अ परमानेंट मेंबर। उम्मीद है साथियों पूरा सेशन आपको पसंद आया हो, अच्छा लगा हो। वीडियो को लाइक करना, अपने साथियों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। कमेंट के माध्यम से अपनी राय जरूर रखें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।